कॉलोनी में रहवासी गण पिछले कई महीनों से पानी की समस्या से जूज रहे हैं वही इन लोगों की ना तो कोई जन प्रतिनीधी सुद ले रहा है और ना ही कोई अधिकारी ऐसे में इन लोगों को हैंड पंप और अन्य जगों से पानी लाना पड़ रहा है पर कोई भी सुद लेने वाला यहां मौजूद नहीं है और यहां की सबसे बड़ी समस्या जो है वह समस्या पानी की है जिसकी सप्लाइ बहुत ही कम रूप में की जाती है और कई जगे तो पानी ही नहीं पहुँच रहा है ऐसी स्थिती में इन लोगों को दूर दूर से पानी की विवस्था करनी पड़ रही है रहवासियों ने बताया कि उनके द्वारा कई बार सीम हेलप लाइन पर भी शिकायत की गई वही नहीं रहवासियों का कहना है कि अगर इनकी पानी की समस्या का अस्थाई समाधान नहीं किया गया तो नगर परिशद कार्याले, SDM कार्याले पर धरना दिया जाएगा साथी साथ कलेक्टर कार्याले का घेराव भी किया जाएगा अगर पर दुदा करते लाइन करहें हुए और में पर रहों पर दो सिकायत करी इसकायत करी हुए तो उनकल यह कहना है क्या है तो तई पर दो ना ओले हमारे हम इसका बुकतान भी कर दिया है पानी के लिए तराना सियत नियामत अली की रिपोर्ट